नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि आप pm kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत लाभ प्राप्त कर रहे हैं तो यह जानकारी आज की आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, pm kisan yojana बुरी खबर। दोस्तों, किसानों को ग्यारहवीं किस्त पाने के लिए, ग्यारहवीं किस्त प्राप्त करने के लिए यहाँ पर भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। क्या भारी कीमत है, क्या आपको यहाँ पर सरकार को देना होगा और उससे बचने का क्या तरीका है? एकमात्र तरीका एक है जो आप इस वीडियो में जान पाएंगे और ग्यारहवीं किस्त भी अपने खाते में, यानी कि ग्यारहवीं किस्त दो हज़ार रुपये अपने खाते में प्राप्त कर पाएंगे। संपूर्ण जानकारी डिटेल वाइज में स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको बताई गई है, समझाई गई है। वीडियो को लास्ट तक देखेगा तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि ग्यारहवीं किस्त कैसे आप प्राप्त कर सकते हैं और कैसे दोस्तों जो आपको भारी कीमत ना चुकानी पड़े, क्या एकमात्र तरीका है। pm kisan yojana के अंतर्गत लाभार्थी किसानों के खाते में केंद्र सरकार यानी कि मोदी सरकार दो हज़ार रुपये किस्त भेजने वाली है, लेकिन इसके लिए किसानों को यहाँ पर कीमत चुकानी पड़ सकती है। दरअसल pm kisan yojana के अंतर्गत ई के वाई सी सभी किसानों के लिए अनिवार्य सरकार ने कर दिया है। किसानों को दोस्तों इकतीस मई तक सभी किसानों को अपने pm kisan खाते की ई के वाई सी पूरा कराना बहुत ही ज़रूरी है। जो किसान ऐसा करने में असफल हो जाता है, यानी कि अगर किसी किसान की ई के वाई सी पूरी नहीं होती है तो उन्हें pm kisan yojana के अंतर्गत लाभ नहीं दिया जाएगा, यानी कि ग्यारहवीं किस्त है जो दो हज़ार रुपये की उनके खाते में नहीं आएगी। pm kisan खाते की ई के वाई सी अगर किसान ऑफलाइन यानी कि नागरिक सेवा केंद्र सी एस सी से कराते हैं तो उन्हें दोस्तों इसके लिए फ़ीस देनी होगी। यानी ऐसे किसान जिन्होंने अब तक ई के वाई सी नहीं कराई है और वे सी एस सी यानी कि जन सेवा केंद्र से ई के वाई सी अपनी कराते हैं तो उन्हें ग्यारहवीं किस्त के लिए यहाँ पर पैसे खर्च करने पड़ने पैसे खर्च करने होंगे। क्योंकि दोस्तों जिन व्यक्तियों से स्वयं ई के वाई सी करानी नहीं होगी तो दोस्तों उन्हें यहाँ पर जन सेवा केंद्र में जाकर ई के वाई सी अपनी पूरी करानी होगी। अगर आप ग्यारहवीं किस्त दो हज़ार रुपये का लाभ लेना चाहते हैं तो दोस्तों जल्द से जल्द आप ये कार्य पूरा करा लीजिए। हालांकि चिंता की बात नहीं है, आप बिना कोई रुपया पैसा खर्च किए भी ग्यारहवीं किस्त का लाभ प्राप्त उठा सकते हैं, लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन तरीका से ई के वाई सी को पूरा कराना होगा। अब दोस्तों कैसे कराना है ये समझिएगा। आप दोस्तों स्वयं pm kisan योजना की ई के वाई सी कैसे कर सकते हैं ये समझ लीजिए। इसके लिए सबसे पहले आपको रजिस्टर किसान योजना की आधिकारिक ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। दोस्तों यह लिंक है, अगर आप ये लिंक डायरेक्ट गूगल पर डाल देते हैं तो डायरेक्ट ही आप सरकार द्वारा चलाई गई ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। इसके बाद स्क्रीन पर दाहिने तरफ दोस्तों इस साइड में आपको यहाँ पर एक ई के वाई सी का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना आधार नंबर या दर्ज करना होगा, जो आपको आप, आपका आधार नंबर है वह आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा। इसके बाद आपके आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। आपको यह ओटीपी दर्ज करके इसे सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप ये कर देते हैं, अगर आपके में सक्सेसफुली सबमिट का मैसेज आपकी स्क्रीन पर दिखाते ही आपकी ई के वाई सी पूरी हो जाएगी। जैसे दोस्तों आपको ये मैसेज दिख जाएगा तो समझ लीजिएगा कि आपकी ई के वाई सी पूरी हो गई है। दोस्तों इतना सा छोटा सा काम है, यह आप स्वयं भी कर सकते हैं। pm kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत किसानों के खाते में केंद्र सालाना छः हज़ार रुपये भेजती है। किसान सम्मान निधि योजना देने का मकसद किसानों की आर्थिक रूप में सहायता करना है। pm modi ने दोस्तों साल 2018 में इस योजना की शुरुआत की थी। अब तक किसानों के खाते में सरकार की ओर से 10 किस्तें भेजी गई है दोस्तों इस पिछले साल की, और 11वीं किस्त अभी भी आपकी रह रही है, जो अब दोस्तों जिन व्यक्तियों ने ई के वाई सी पूरा करा लिया है उनके खाते में यह 11वीं किस्त यानी कि 2000 रुपये 11वीं किस्त का लाभ उनके खाते में भेजा जाएगा। अगर आप समय रहते हुए यानी कि 31 मई 2022 से पहले आप यह ई के वाई सी पूरा करा लेते हैं तो आपको भी यह लाभ प्राप्त हो सकता है। यदि जानकारी के लिए आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।